एसएससी भर्ती 2020। नमस्कार दोस्तों, एसएससी की तरफ से एक और बड़ा रिक्रूटमेंट यहाँ पे जारी कर दिया गया है टेन प्लस टू। जी हाँ दोस्तों, टेन प्लस टू यहाँ पर टेन प्लस टू का जो एल डी सी यू डी सी का जो आपका रिक्रूटमेंट आता है वो इस साल का आ चुका है। आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से कर पाओगे, कब से आपकी यहाँ पर एग्जाम होगा, education qualification, age criteria, selection process क्या रहने वाला है, इसको लेकर सारी जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने वाले हैं। वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला, आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा। साथ वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको एसएससी के आगे आने वाले हर प्रकार के रिक्रूटमेंट की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। तो चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकारी। तो दोस्तों यहाँ पर देख रहे होंगे एसएससी की ऑफिशियल साइट पे आ चुके हैं और छः तारीख को यहाँ पर दो नोटिस जारी किए गए। यहाँ पर आप देख सकते हो notice of examination for combined higher secondary level ten plus two level examination 2020। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर important notice for combined higher secondary level examination 2020। तो सबसे पहले मैं नोटिस आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूँ कि क्या क्या चीज़ें उसमें मेंशन की गई। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा जो नोटिस है वो डाउनलोड हो चुका है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कब से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपके शुरू होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो date of submission of online application है वो छः तारीख से, मतलब आज से शुरू हो चुके हैं और 15 दिसंबर तक आप इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। दोस्तों इसकी लास्ट डेट की बात करें तो लास्ट डेट आपकी रखी गई है वो है यहाँ पे पंद्रह बारह। उसके साथ ही एग्जाम की बात करें तो एग्जाम की डेट भी यहाँ पर बताई गई है। कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है जो टीयर फर्स्ट है वो 12 अप्रैल 2021 से लेकर 27 अप्रैल 2021 तक आपका पेपर चलने वाला है, जबकि सेकंड पेपर आपका जो डिस्क्रिप्टिव होता है उसकी डेट अभी तक नहीं दी गई है। दोस्तों वैकेंसी की बात की तो लगभग पाँच छः हज़ार के लगभग वैकेंसी ये होने वाली है, इसमें बताई गई नहीं है, लेकिन हर बार चार पाँच हज़ार वैकेंसी आपकी टेन प्लस टू की आती रहती है, जिसमें आपके कौन कौन से पदों पर भर्ती होगी तो आप यहाँ पर देख सकते हो। लोअर डिवीजन क्लर्क है, उसके साथ ही यहाँ पर लोअर डिवीजन क्लर्क है आपका junior secretary assistant, postal assist assistant, sorting assistant और data entry operator, ministry department offices, government of India के जो ऑफिसेज है वहाँ पर आपको ये वैकेंसीज आई है। यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों पे स्केल की, तो लोअर डिवीजन क्लर्क है उसको यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार रुपये दो सौ तक। दोस्तों वही पोस्टल असिस्टेंट पीए की बात करें, जो सॉर्टिंग असिस्टेंट है उसकी बात करें तो यहाँ पर उनको पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार तक सैलरी मिलने वाली है। जबकि डेटा एंट्री ऑपरेटर की बात करें तो यहाँ पर आपको जो लेवल फोर है डी ओ बोलते हैं जिसे पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार तक, जबकि लेवल फाइव के हिसाब से बात करें तो उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये तक सैलरी यहाँ पर मिलने वाले। दोस्तों वैकेंसी के बारे में इन्होंने बताया एसएससी ने कि वैकेंसी अभी तक अपडेट नहीं की गई, लेकिन चार पाँच हज़ार वैकेंसी आपको देखने को मिल ही जाएगी। यहाँ पर दोस्तों एज लिमिट की बात करें तो 18 साल से लेकर 27 साल तक आपकी यहाँ पर अगर एज है तो आप इस भर्ती का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं।
और ये एज है एक एक दो हज़ार इक्कीस से काउंट की जाएगी। दोस्तों यहाँ पर एस सी एस टी को पाँच साल की, ओ बी सी को तीन साल की, पी डब्ल्यू डी को दस साल की और P W D O B C को तेरह साल की, जबकि P W D S C S T को पंद्रह साल की और एक्स सर्विसमैन को तीन ईयर्स की रिजर्वेशन यहाँ पर मिलने वाला है, छूट यहाँ पर मिलने वाली है एज में। अब दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बता दूं, सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होने वाला है। तो रिटन एग्जाम में आखिर क्या-क्या आएगा, कैसे आप तैयारी करें ताकि इस बार आपका एसएससी में यहाँ पर आपका एलडीसी, यूडीसी और असिस्टेंट जो पोस्टल ऑफिसर है उसकी वैकेंसी में आपका सिलेक्शन होने के चांसेस बन जाए। तो सबसे पहले आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो यहाँ पे शुरू हो चुका है दोस्तों। यहाँ पर अब मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो पहला पेपर होगा, उसमें आपके इंग्लिश लैंग्वेज के 25 क्वेश्चन आपको देखने को मिलने वाले हैं। दोस्तों 25 क्वेश्चन आएंगे और 50 नंबर का होगा। वही जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग की बात करें तो 25 क्वेश्चन आएंगे और प्रत्येक क्वेश्चन आपका 2 नंबर का होगा। जबकि तीसरी बात करें तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होगा, बेसिक अर्थमेटिक होगा जिसमें 25 क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन आपका 2 नंबर का 50 नंबर का होगा। जबकि जनरल अवेयरनेस की बात करें तो 25 क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन 2 नंबर का होगा। कुल मिलाकर आपके टोटल यहाँ पर 100 क्वेश्चन आने वाले हैं और आपका पेपर होगा वो 200 नंबर का होगा। दोस्तों यहाँ पर 100 क्वेश्चन में आपको 60 मिनट का समय आपको दिया जाएगा। ऑब्जेक्टिव टाइप आपका पेपर होने वाला है। नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो 0.50 नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पर रखी गई है। और आपको सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर कट ऑफ के आधार पर पहले पेपर में पास किया जाएगा, उसके बाद में आपका सेकंड पेपर होगा वो होगा डिस्क्रिप्टिव तरीके से। तो दोस्तों बहुत ही अच्छी जॉब है। SSC 10+2 की लगातार अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे थे, इंतजार हो रहा था कि सर SSC 10+2 की वैकेंसी कब तक आएगी, तो आखिर आपकी वैकेंसी आ ही चुकी है, तो आप इसका फॉर्म जरूर अप्लाई करें। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी जानकारी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।